Ayurveda Home Care, आपके घर का डॉक्टर, रखे आपके स्वास्थ्य का ख्याल। दोस्तों, हम आपके लिए लगातार ऐसे नुस्खे लेकर आ रहे हैं जिनका उपयोग आप दैनिक जीवन में कर सकते हैं, चाहे वो आपकी सेहत के लिए हो या किसी बीमारी के उपचार के लिए। आज हम चर्चा करेंगे तरबूज के फायदे और नुकसानों के बारे में। तरबूज को देखते ही ठंडक का एहसास होने लगता है। गर्मी के मौसम में शीतलता देकर प्यास बुझाने में इसका जवाब नहीं है। ये एक स्वादिष्ट फल ही नहीं है, बल्कि पानी से भरपूर त्वरित ऊर्जा देने वाला फल है। तरबूज में कई प्रकार के पोषक तत्व होते हैं। इसमें पाया जाने वाला सबसे महत्वपूर्ण तत्व एल सिट्रुलिन हृदय के लिए तथा मांसपेशियों के लिए बहुत हितकारी होता है। इसके अलावा तरबूज में vitamin C, vitamin A, vitamin B one तथा vitamin B six, pantothenic acid तथा खनिज के रूप में कॉपर, बायोटिन, पोटेशियम तथा मैग्नीशियम होते हैं। तो आइए इसके फायदों के बारे में जानते हैं। सबसे पहली बात, ये शरीर में पानी की कमी को पूरा करता है। खाने पीने में बदलाव लाकर तथा ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने के लिए तरबूज बहुत उपयुक्त है, क्योंकि ये ब्लड प्रेशर और कोलेस्ट्रॉल दोनों को कम करता है। तरबूज से मिलने वाला विटामिन स्किन को कोमल और जवान बनाए रखता है। इसमें मौजूद विटामिन ए आपकी त्वचा रूखी होने से और सनबर्न होने से भी बचाता है। तरबूज आंख के मैक्यूला को खराब होने से बचाता है। अक्सर उम्र बढ़ने के साथ मैक्यूला का खराब होना नजर में कमजोरी का प्रमुख कारण होता है। इसमें मौजूद विटामिन ए आंखों के अच्छे स्वास्थ्य के लिए भी जरूरी होता है। तरबूज बॉडी बिल्डिंग के लिए भी महत्वपूर्ण है। इसे खाने से मसल्स में जल्दी थकान नहीं होती और दर्द नहीं होता। इससे आप अधिक एक्सरसाइज भी कर सकते हैं। तरबूज कुछ और रोगों के उपचार में भी काम आ सकता है, जैसे बवासीर के रोगी को तरबूज के 50 ग्राम रस में 3 ग्राम आंवले का चूर्ण मिलाकर कुछ दिनों तक इसका सेवन करने से लाभ मिलता है। भूख न लगती हो, उल्टी जैसा मन हो या जी मचलता हो तो भोजन से पहले 50 ग्राम तरबूज के रस में मिश्री और नींबू का रस मिलाकर खाएं, बहुत आराम मिलेगा। धूप के प्रकोप से उत्पन्न विकृतियों को दूर करने के लिए तरबूज का रस चेहरे पर मलें, चेहरा स्वस्थ और सुंदर होता है। तरबूज का सफेद रंग का गूदा पीसकर उसमें चंदन और कपूर मिलाकर शरीर पर लेप लगाने से गर्मियों से उत्पन्न छोटी फुंसियां और तीव्र जलन की समस्या दूर होती है। दोस्तों, तरबूज खाने के कुछ नुकसान भी हो सकते हैं। आइए जानते हैं कुछ ध्यान देने वाली बातें। जैसे सुबह खाली पेट तरबूज नहीं खाना चाहिए। खाना खाने के बाद तरबूज खाने से बहुत लाभ मिलता है। कच्चे सफेद तरबूज में पोषक तत्वों का अभाव होता है तथा पचने में भी भारी होता है, इसलिए पका हुआ लाल तरबूज ही खाना चाहिए। तरबूज खाकर तुरंत पानी या दूध, दही या कोई अन्य पेय पदार्थ नहीं पीना चाहिए। दमा के मरीजों को तरबूज का रस नहीं पीना चाहिए। जुकाम से पीड़ित होने वाले स्त्री पुरुषों को तरबूज नहीं खाना चाहिए। तरबूज खाने के 2-3 घंटे तक चावल नहीं खाना चाहिए।
दोस्तों, हमारे घरेलू नुस्खों को ध्यान से सुनने के लिए आपका धन्यवाद। अब सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल Ayurveda Home Care. आजमाइए यहाँ बताए गए नुस्खे और उठाइए पूरा लाभ। धन्यवाद।